नमस्कार आप देख रहे हैं प्रभासाक्षी और मैं हूँ आपके साथ रेनुतिवारी मैं इस समय दिल्ली के इंडिया गेट पर हूँ और यहीं से शुरू होता है करताव्यपत करताव्यपत दिल्ली के इंडिया गेट से सीधे तोर पर राश्टपती भवन तक जाता है और इसी मार्ग को एतिहास में राजपत कहा जाता था लेकिन मोधी सरकार ने इस पत का नाम चेंज करके इसे करता विपत कर दिया है हाल ही में प्रधान मंत्री नरेंद मोधी ने इस पूरे इलाके में जो रीडवलोप्मेंट जो उनका प्रोजेक्ट है सेंट्रल विस्टा रीडवलोप्मेंट प्रोजेक्ट उसका शुरुवाती तोर पर उदगाटन किया है यहाँ पर उन्होंने कई तरह के नए विकास किये हैं कई तरह के परिवर्तन किये हैं अपनिवेशिक जो काल था उस दौरान जो चीज बनाई गई थी अंग्रेजों के दौरान उससे हटा कर कुछ नए विकास किये गए हैं आपको बता दें कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ पर सुभास चंद्र बोश की एक 28 फुट उची प्रतिमा का भी उदगाटन किया है उसका अनावरन किया है और उनको श्रद्धान जली दी है आज कुई इस पूरे रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि सेंटरल विस्टा प्रोजेक्ट आखिरकार है क्या और उसके अंदर क्या क्या परिवर्तन किये गए है आखिर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का यह ड्रिम प्रोजेक्ट क्यों कहा जाता है Central Vista Project, Central Vista Redywblogmen Project यह प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का ड्रिम प्रोजेक्ट कहा जाता है इसमें कई तरह का जो परिवर्तन है वो रेल भवन, राष्टपती भवन, संस, तमाम तरह के जो लुटियन जोन जो सेंट्रल बेली में इस्थित जो हमारी सरकारी इमारते हैं, सरकारी ओफिसेज हैं उसमें परिवर्तन किये जाने का एक प्रोजेक्ट है जिसके लिए 608 रुपे का भारत सरकार खर्च कर रही है और इसी वजह से ये प्रोजेक्ट काफी जाधा चरचा में है आपको सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के जो अंतरगत चीजे डवलप की जा रही है उसका एक मकसद ये भी है कि आपनिवेश काल की जो हमारी यादे हैं उसको खत्म करना इसके अलावा अगर बात करें अपनिवेशिक काल के दोरान हमारी सेंट्रल डैली के बारे में जो इंडिया गेट है और वो जो सामने से उसके गुजरता हुआ राजपत है राजपत जो है वो राश्टपती भवन तक जाता है और यहीं पर ही राजपत पर ही इंडिया ग दिया गया है आईए आपको दिखाएंगे कि सेंट्रल विस्टार री डवलप्मेंट प्रोजेक्ट के अंदर कैसे राजपत को करता विपत पनाया गया और कैसे यहां का काया कल्प किया गया है करता विपत के इतिहास की बात करें तो करता विपत का इतिहास काफी पुराना है करता विपत इंडिया गेर से लेकर राश्टपती भवन तक लगभग साड़े तीन किलो मेटर एक लंबा और चौड़ा रास्ता है यह काफी इतिहासिक है क्योंकि 26 जनवरी की जो परेड है वो इसी मार्ग पर होती है इतिहास में इस पत को किंग्सवे कहा जाता था लेकिन जब भारत सरकार आई तो उसने किंग्सवे का नाम बदल कर राच्पत कर दिया और अब राजपत का नाम बदल कर मोधी सरकार ने कर्तव विपत्थ कर दिया गया है लोजिक ये दिया जा रहा है कि राजपत यानि कि राजाओं का मार्ग हुआ करता था अब ये मार्ग कर्तव का मार्ग होगा यानि कि हमारे जो कर्तव हैं वो इस मार्ग से जुड़े हुए हैं यहां कोई राजा नहीं, कोई राजशाही नहीं ये लोकतंत्र कहा जाता है इस वज़े से राजपत का नाम कर्तव विपत कर दिया गया है इसके अलावा आपको बता दें कि राजपत का नाम जो बदला गया है वो NDMC द्वारा बदला गया है ये एक बैठक के दौरान ये फैसला किया गया था इसके अलावा अगर इतिहास की बात करें तो राजपत करतवेपत का जो इतिहास है वो 1911 से जुड़ा हुआ है उस दौरान हमारे जो भारत में अंग्रेजी शाशन हुआ करता था और भारत की जो रासधानी है वो कॉलकाता हुआ करती थी लेकिन कॉलकाता में बहुत जादा विरोध प्रदर्शन हो रहा था और अंग्रेज कामकाज नहीं कर पा रहे थे जिसके कारण किंग्स जौर्ण पस्टम भारत आये और उन्होंने कॉलकाता से हमारी जो रासधानी थी भारत की वो इस्थानांतरित कर दी दिल्ली और दिल्ली को नए सिरे से बनाया गया कामकाज के लिए यहाँ पे ओफिस बनाये गए भवन बनाये गए जो आज भी हमारी एतिहासिक इमारतों के रूप में जाने जाते हैं किंग्स जॉर्च पस्टम ने इस पूरी जो इलाका है इसका जो डिजाइन बनाने का जो जिम्मा था वो एडविन लुटियन को दिया था और हार्बर टैबर को दिया था उन्होंने इस पूरे इलाके को डिजाइन किया था और आज भी वही डिजाइन यहाँ पर अपनाया गया है Central Vista Redevelopment Project के अंदर इसमें कुछ नया पल लाया जा रहा है और अपनिवेशिक जो काल था उसकी जो यादे जुड़ी हुई थी उसके समान थे यहाँ पर उसको हटाया जा रहा है और नए सिरे से आत्म निर्भर भारत के एक संकेत दिया जा रहा है दिल्ली में एहम इमारते बनाने का जिम्मा एडविन लुटियन्स और हरबर्ट बेकर को दिया गया इन दोनों ने ही Central Vista को डिजाइन किया ये प्रोजेक्ट वाशिंग्टन के Capital Complex और पैरिश के शौन्स अलिजे से प्रेरित था ये तीनों प्रोजेक्ट नेशनल बिल्डिंग प्रोग्राम का हिस्सा थे लुटियन और बेकर ने उस वक्त गवर्नेंस हाउस जो आज राश्टपती भावन है इंडिया गेट काउंसिल हाउस जो आज संसद है North Block, South Block और Kings John Statue जिसे बाद में War Memorial बनाया गया का निर्मान किया आजादी के बाद Central Vista Avenue की सड़क का भी नाम बदल कर Kings Way कर दिया गया था बाद में इसे राश्पत बना दिया गया जिसका नाम आज करता विपत हो गया है Central Vista के अंदर क्या क्या चीज़े आती हैं इसके बारे में भी हम आपको बताने जा रहे हैं इस वक्त Central Vista के अंदर राश्पती भवन, संसद, नौर्थ ब्लोक, साउथ ब्लोक, रेल भवन, वायू भवन, क्रिशी भवन, उद्योग भवन, शास्त्री भवन, निर्मार भवन, नेशनल आर्काइव्ज, जवाहर भवन, इंदरा गांधी नेशनल सेंटर फॉर आर्ट् प्राश्टबती का घर, नेशनल म्यूजियम, विज्ञान भवन, रक्षा भवन, वानेज्ज भवन, हैदरबाद हाउस, जामनगर हाउस, इंडिया गेट, नेशनल वार म्यूजियम और विकानेर हाउस आते हैं सेंटर विस्टा के पूरे शेतर में नए सिरे से विक्सित करने के प्रोजेक्ट का नाम सेंटर विस्टा री डवलप्मेंट प्रोजेक्ट है, इसमें मौजूदा कुछ इमारतों में कोई बदलाव नहीं किया गया है, तो कुछ में बहुत जादा बदलाव किया गया है, उचको गिरा कर उनकी जगर नई इमारते बनाई जाएंगी सेंट्रल विस्ट एवेन्यू का पुनर निर्माड पूरा होने के बाद उद्घाटन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा किया जाएगा फिलहाल उन्होंने इंडिया गेट से लेकर राष्टपती भवन तक का जो एक शुरुवाती दौर था उसका काम पूरा करने के बाद इसका उद्घाटन कर दिया है इंडिया गेट जो है वो हमेशा से ही परेटकों की खूपसूरत और सबसे फेवरेट डेस्टिनेशन रहा है यहां पर सबसे जादा दिल्ली घूमने वाले लोग यहां पर आत किये गए हैं अगर आज आप आते हैं विकेंड पर आगर आप दिल्ली घूमने आ रहे हैं इंडिया गेट देख रहे हैं तो आप देखेंगे यहां पर किस तरह का विकास कर दिया गया है अंडर पास बना दिया गया है नई नई घासे लगाई गई हैं और फूल बनाये बनाया गया है आप मेरे पीछे ये नहर देखेंगे ये लेक है जो कृतिम लेक कहा जाता है जिसे आप देखेंगे यहाँ पर जो फुआ रहा है उसके जरिये लगातार पानी चेंज किया जा रहा है और लेक का जो पानी है वो पूरा भी साफ नजर आ रहा है अगर आप देख से एक आप राजघाट देखते थे उसी तरह से राजघाट का भी लुक याँ पर देने की कोशिश की गई है जो घासे थी जो बहुत जादा सूक चुकी थी खराब हो चुकी थी नए सेंटरल विस्टा प्रोजेक्ट के अंदर उसे भी नए सीरे से लगाया गया है साफ यहां पर 608 करोड रुपए जो सेंटरल विस्टा प्रोजेक्ट के अंदर लगाये हैं उसके तहट यह शुरुवाती तोर पर काम किया गया है सेंटरल विस्टा री डवलोप्मेंट प्रोजेक्ट के अंदर जो एवेन्यू वाला पार्ट है उसमें कुछ परिवर्तन किये गये हैं तो आप इन परिवर्तनों को साफ तोर पर देखेंगे यदि अगर आप पहले इंडिया गेट आये हुए हैं तो आप देखेंगे कि जब आप इंडिया गेट यानि की राजपत से सीधे चलते थे जो उसके किनारे जो जगह होती थी वहां पर वो जो बदरपुर की कॉंक्रीट वाली जो बालू होती है जो मटी होती है उसका मार्ग बना हुआ था लेकिन आज जो मार्ग है आप मेरे नीचे देखेंगे यहां पर यहां पर जो मार्ग है वो पत्थर लगा दिये गए हैं और यह जो चलने के लिए जो रास्ता एक अच्छे से तयार कर दिया गया है आप देखेंगे यह पूरी तरह से पत्थर लगा दिये गए हैं अगर आप पुराने से कंपेर करें तो पुराने टाइम में जो इस जो सेंट्रल विस्टा से पहले का जो टाइम था उसमें यह पूरी जगह पे एक बदरपुर बिचाया हुआ था उसके द्वारा मार् करेंश होती है बहुत जादा पानी भड़ जाता है तो जल निकासी के लिए भी यहां पर चीजे बनाई गई है यह आप देख सकते हैं और अगर बात करते हैं कि पुरानी चीजों में से अभी क्या है तो यह जो चैन है अगर आप पहले के कंपैरिसन में देखेंगे यह जो इसको भी इसी तरह से देखेंगे आप यह इसमें इसके डिजाइन में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है यह भी उसी तरह से आप लैंप को देखेंगे उसी तरह से हैं इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है और बाकी अगर आप देखेंगे तो सुविधा के मामले मे साफ सुत्रय जो यहाँ पे जो फैसिलिटीज कर दी गई है उसके मामले में अंडर पास बना दिया गया है अगर लोग पहले क्या होता था लोगों को यह जो क्रॉस है रोड क्रॉस है यहां से सारी बहुत सारी बसे होके गुजरती है इसको इसका जब रेड लाइट होती थी अगर पाते थे लेकिन उन्होंने सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंदर उन्होंने अंडर पास भी बनाया गया है और हर जगा एक जो स्टैबलीज जो डस्ट बिन होते हैं उसे बनाया गया है ताकि लोग उसमें कच्रा डाले ना कि यहां पर बाहर फैलाएं एक लेकिन उस पर पावंदिया लगा दी गई है अब जिनको राइट होगा जिनको मिला होगा कि वह यहां पर बेच सकते हैं लाइसेंस मिला होगा बस वही लोग यहां पर सामान बेच सकते हैं खुले में मोधी सरकार की तरफ तरफ से उनका dream project है यह सैंचल विस्टा जिसके अ और दूसरी बात अगर country वाइस देखें तो बाहर का कोई परेटक अगर हमारे देस में आता है तो और यहां पर देखता है इतना बदलाओ तो बाहर जाके भी हमारे country का मतलब एक इमेज बढ़ता है और देखने में बहुत अच्छा लग रहा है सबसे बड़ी बात है जो वार्म मेमोरियल है मैं तो रहने वाला में डैली से ही हूँ लेकिन मुझे लगता है कि मैं कई सालों बाद इधर आया हूँ तो बहुत अच्छा लगा रिली अमेजिंग मोदी सरकार अच्छा काम किया और भी बहुत सारे लेवल पर मोदी सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है अब चाहें आप नेशन सेक्योटी की बात कर लें या फिर वैसे चोटी-चोटी चीजों को ले देख लें पहले यहां पर इतनी सफाई नहीं रहती ती जितना अभी सफाई यहां पर डिपेंड करता है ना हाँ वो हम पर बिल्कुल मैं आप ठीक कर रहे हैं कि हम पर डिपेंड करता है लेकिन कोई राह दिखाने वाला तो चाहिए पहले कभी ने सोचा किसी के अंदर यह छोटा सा थाट प्रोसेस नहीं आया ना अगर छोटी सी बात करें हम विलेज विले चली है ना घर-घर में ट्वाइलेट एन ओल तो यह सब चीज है तो कहने को बहुत छोटा सा थाट प्रोसेस है लेकिन सोचा तो किसी नहीं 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 तो दैक यह जो नया सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंदर इंडिया गेट की जो काया को पलटा गया है उसे आप बहुत अच्छा लगरा है बहुत क्पले आप इंडियागेट यहां है और आप कुछ क्ली के साथ है कि पहले इंडिया गेट कैसा था और अब जो मोदी सरकार के द्वारा सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंदर इसका काया पलट किया गया है उसको किस नजर से देख रहे हैं चुकि पहले में आ चुका हुए आपे उस समय भी काफी अच्छी ती ती जैसे में कॉंग्रेस क कि असपास के जितने भी जगह है काफी सुन्दर स्वक्ष है हम लोग हर साल कभी न कभी तूट पे आते हैं और इंडिया गेट के हमें असना ब्रह्मन करते हैं जी हां हमेशा इस बार भी मैं आगरा आया ब्रिंदा बनाया और इंडिया गेट को फिर सक देखने आया यहां देखने के बाद हमें अपने भारतिय संस्कृति पर काफी घौरब मसूस होती है हम लोग यह कहना चाहते हैं हमारा इंडिया जिंदाबाद भारत जिंदाबाद थैंक्यू आज की इस खास रिपोर्ट में हमने आपको दिखाया है सेंट्रल विस्टा रीडवलोप्मेंट प कर दी गई हैं बात करते हैं कि लोग सभा में चार प्रोजेक्ट के बारे में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार द्वारा इस सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के बारे में बताया गया था और इसके लिए 608 करोड रुपे का एक प्रोजेक्ट भी पास किया गया थ जिसके तहत ये सारी चीज़े बनाई जा रही है अब तक 470 करोड रुपे खर्च किये जा चुके हैं और काफी काम हो चुका है माना जा रहा है संसत भवन का भी 70% काम हो चुका है आगे आगे जैसे जैसे जो जो काम होता जाएगा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी स्वेम आ अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके